यहार में तो लोग college पढ़ने के लिए जाते ही नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ admission इसलिए लेते हैं, ताकि वो examination में participate कर सकें, appear हो सकें, basic qualification के लिए, कहा जाता है कि bank का form भरना है तो आपके पास graduation की डिगरी होनी चाहिए, इसलिए किसी भी college में admission ले लेते हैं, college जाते नहीं है, इसलिए college में teacher है की नहीं है, library है की नहीं है, सरकार कितना fund दे रही है, ये student के सामने कोई question नहीं है, उसके सामने एक ही question है, दिन रात competition की तयारी करनी है, पर्तियोगता परिक्षा में पास करने के लिए जो पत्रिकाएं मिलती हैं, बाजार में उसको खरीदना है, अलग-अ 200 seat है, तो 20 लाख लोग apply करते हैं, कि कहीं उस 200 में से एक seat ही तो मुझे लेनी है, ये crisis इसलिए मैं वहाँ से देखने की कोशिस कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग यहां थे और आप लोगों की legitimacy थी दिल्ली की civil society में, आप लोग जब बाहर निकलते थे तो लोग आपको जानत कि ये फलाने प्रोफेसर सहाब हैं, ये फलाने प्रोफेसर सहाब हैं, हमारे हाँ लोग प्रोफेसर को नहीं पहचानते हैं, हमारे हाँ लोग गुंडा को जानते हैं, कि ये पांच बर जेल गया है, दस मर्डर किया है, इसका जो है 200 ट्रक चलता है, इसका 500 बस चलता है, और जराइग नूट के चाई ले लीज़ैं यह हुआ कैसे यह कैसे शुरू हो गया और Sitting I वो भाजपा पर नहीं देना चाहता हूं मैं इसका पुर्या दोस जो है वो मोदी जी पर नहीं देना चाहता हूं हम सब लोग डायरेक्टली या इंडायरेक्टली जिस भी पॉलिटिकल आइडिलोजी या पार्टी से एफिलिएशन रखते हों पहला दोस उनका है एक रेजिल एजुकेशन के बजट के बारे में दिखा दीजिए कितना फंड एलोकेट होगा उस पे दिखा दीजिए टीचर और स्टूडेंट का रेशियो कितना होना चाहिए उस पे दिखा दीजिए आखी समाज का ये प्रोच बदला कैसे जिन सवालों को आज मैं फेस कर रहा हूं आ कि अमर 30-बर्स हो गई है इसे आप मत पढ़िए ये कब हो गया कि आप पढ़ रहे हैं इसलिए हमारे टेक्स का पैसा बर्बाद हो रहा है ये कब हो गया कि आप सो यह सवाल पूछा जाए कि आप 30-बर्स के होकर के जेणियु में PhD कर रहे हैं आपको शर्म आनी चाहिए, वहाँ 16 वर्स के बच्चे कॉमन वेल्थ गेम में मैडल जीत रहे हैं। ये कैसे हो गया? इस लिहाज से तो इस देश के सभी लीडरों को 23 वर्स की उमर में पहुंचते पहुंचते फासी पर चढ़ जाना चाहिए। क्योंकि भगा सिंग तो 23 वर्स की उमरें फासी पर चढ़ गये थे। ये कैसे हो गया? जब आप से कोई पूछता है ट्रेंड में कि क्या करते हैं। और आप कहते हैं कि पी एच दी करते हैं। अच्छा, पढ़ रहे हैं। ये कैसे हुआ? ये कैसे हुआ कि साइकिल पर चलने वाला एक इमानदार टीचर, मैं प्राइमरी स्कूल की बात कर रहा हूँ, उसको अपने बच्चे के डोनेशन के लिए कर्ज पे, ब्याज पे, ब्याज पे करजा लेना परा और अपने बच्चे को इंजिनिरिंग करने के लिए वो भेजा, जबकि वो टीचर है वो जानता है उसका बच्चा इंजिनिरिंग अच्छा नहीं कर सकता है, उसका गनित कमजोर है फिर भी वो उसको इंजीनियर बनाने के लिए क्यों भेजा कि उसको पता था कि इंजीनियर नहीं बनाएंगे तो इसको नौकरी नहीं मिलेगे तो उसका ब्याह नहीं होगा सबसे बड़ी समस्या यह है यह हुआ किसे फिर उसको अपसोस होने लगा अप मैं उसका भाषन लिखता और जब वो एमेले बन जाता तो मैं उसका प्रियस बन जाता यह कैसे हुआ कि यह तब हुआ जब सिक्षा अपने आप में एक राजनितिक सवाल है और हम इसको राजनिती के तौर पर लेना बंद कर देते हैं और यह बात तो इसलिए कह रहा हूं कि सिक्षा राजनिती का एक सवाल है और यह आज नहीं है यह महावारत के दोर में भी था यह कौन तैकिया कि एक लब धनुष चलाने नहीं सीखेगा और अरजुन सीखेगा यह कौन तैकिया यह तो जब दरवार था धित्रास्त का उसमें जो द्रोणा चाय थे विशुपितामा थे वह जो दस बारह लोगों की टीम थी उसने ही तैकिया न कि नहीं पढ़ने दिया जाएगा धनुष चपको नहीं चलाना है उसमक्त विद्या के नाम पे धनुष चलाना ही सिखाया ज होंगे लेकिन द्रोणा चाय से धनुष एकलब चलाने के लिए नहीं सीख सकता है इस बात को समझे कि कैसे एजुकेशनल इंस्टिउट के दरवाजे पॉलिटिकल कॉंसिशनेस के साथ बंद किये गया है कभी कास्ट के नाम पे कभी लेंग्वेज के नाम पे जान बूच कर भी हमारी पढ़वाह करना बंद कर दिया बुला भाण ने चाओ अगर हम अपने बच्चे को नियोर्क पढ़ने के लिए भेज दें तो हमको फरक पढ़ता है कि दिल्ली युवस्ट्टी में क्या हो रहा है अगर हम अपने परिपार के लोगों के मेरे पास पैसा है उसको हम किसी महंगे श्कूल में पढ़ने के लिए भेज दें तो हमको फरक पढ़ता है कि जो दिल्ली सरकारी स्कूल चला रही है वहाँ पे बेंच है कि नहीं है सबसे पहले इस देश के इलीट लोगों ने मैं घलत सब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मुझे माफ कीजिएगा सरकारी संस्थानों में अपने बच्चों को भेजना बंद किया और पब्लिक एजुकेशन का डिस्ट्रॉई होना एक इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल कुष्चन था ये बात की बहस होनी बंद हो गई कि इस देश में बजट का कितना हिस्सा खर्च किया जाएगा जब मैं पहली बार कॉलेज में आया था तो एक प्रटिस चल रहा था दो नारे मुझे आज भी याद है कहा जा रहा था राष्ट्पती हो या चपरासी की संतान सबको सिख्चा एक समान कहा जा रहा था सिख्चा पर जो खर्चा हो बजट का दस्वा हिस्सा हो कोटारी कमिशन की सिफारिशों को लागू करो आज कहा जा रहा है कि क्यों पढ़ रहे हो टेक्सपेर का पैसा बरबात करते हो यह बहस यहा तक आई कैसे मैं समासता हूं कि सिख्चा एक important political question है स्टेट अपनी लिजिटिमेशी के लिए कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपनी आइडिलोजी की लिजिटिमेशी के लिए सिक्षा को एक राजनेटिक टूल के रूप में इस्तिमाल करती है अगर सच मुच हम सब लोग इस बात को मानते हैं कि आज एडिकेशन के उपर एटैक है वो एटैक मैं टीन फॉर्म में देखता हूँ पहला सेंट्रलाइजिशन आफ एडिकेशन यहां भी जब चर्चा होगी तो ज़्यादा तर चर्चा जो है वो जे नियू डियू और जामिया का ही होगा बिहार के किसी सुदूर कॉलेज में क्या हो रहा है उसकी चर्चा नहीं होगी मैं उमीद करता हूँ कि इस ट्रिगूनल में कम से कम वो सुदूर आवाज जो दिल्ली नहीं पहुँच पा रही है उसकी भी चर्चा हो सेंट्रलाइजिशन आफ एडिकेशन दूसरा प्राइजिशन आफ एडिकेशन यह वही मेथड है प्राइजिशन आफ प्राफिट एडिकेशन आफ लॉक्स कि पब्लिक के टैक्स के पैसे से नेरव मोधी को करजा दे करके उसको उरन चू कर देंगे है और कहेंगे क्या नीजी करण बहुत अच्छा होता है जेहनियू के पैसे से हमारे बगल में एक होस्पीटल है रॉक्लेंड वो चलता है करोरो रुपया खर्च करते हैं करोरो रुपया एक एक करमचारी एक एक टीचर का बिल जो है कई बार 20 लाख 25 लाख रुपय में पहुंच जाता है उनका इलाज जो है किसी सरकारी होस्पीटल में नहीं हो सकता है ये जो रूट किया जाता है फंड को इधर से उधर हमारे हम इदहाती में एक भासा कहते हैं कि इस कोठी का धान उस कोठी में डालना यही इकी पॉब्लिक का पैसा है जो इधर से उधर करते रहते हैं और उसमें एक निरेटिव बनाते हैं कि अगर संस्थान प्राइवेट होगा तो बड़ा आच्छा होगा और मैं कुछ उन्यादी सवाल पुषता हूँ जिसका जवाब लोग नहीं देते हैं सबसे बेस्ट इंजिंरिंग इस्टिटूट आज भी IIT क्यूं है सबसे बेस्ट इनवर्सटी आज भी JNU क्यूं है और कोई भी आज में बिमार होता है चैहां उसके पास किता भी पैसा क्यों ना हो इलाज कराने के लिए MC क्यों जाता है यह सारे पूब्लिक इस्टिट्स हैं, यह narrative बनायेगा समाज में कि SBI के कर्मचारी काम नहीं करते हैं, ICI-CIA के कर्मचारी बहुत काम करते हैं, इतना काम किये हैं कि सारा पैसा जो है अपने पती के माधिन से एक बिजनेसमें को दे दिए हैं, यह जो एक narrative है, उस narrative में आज यह कहा जा रहा है कि सिक्षा देना सरकार का काम नहीं है, आपको अदर लेना है, तो आप लिजिए, आपकी जितनी छंता है आप ले लिजिए, सिक्षा देना सरकार का कोई काम नहीं है, और इस लिहास से कई तरह के सिक्षा सिक्षा संस्थान चल रहे हैं, कई तरह के, एक सिक् बारिवाला का बच्चा उस स्कूल में पढ़ने आ जाएगा, तो उसके घर का महल खराब हो जाएगा, वहाँ पे बारत की भाषाओं को छोड़ दिया जाए, इस्पेनिस, जर्मान, फ्रेंच भी पढ़ाया जाता है, और एक वैसा स्कूल है जहां बुल्चपूरी भी नहीं जिखाया जाता है, कई तरह के मल्टी लेवली स्कूल चल रहे हैं, और तीसरा है, मैं सेफरनाइजेशन नहीं कहता हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि प्रेवल जज, एक जज सहाब है, क्या कहें, कहता है कि मोर के, मोर जो है, मोरनी के आँख में आशू डाल देता है, इसे उसको बच्चा हो जाता है, यह जज बोल रहे हैं देश के, और यह परचारित हो रहा है, सिक्षा मंतरी कहता है कि डार्विन का सिध्यान गलत था, दे प्रेशनल सवाल जो है, उसके कोई करने के लिए तयार नहीं है, एक-एक करके एजुकेशनल इंस्टियूट को डिस्ट्रॉइ किया गया है, ताकि भारत के अंदर समाज सेकुलर है कि नहीं है, इसकी गारेंटी में नहीं ले सकता हूँ, लेकिन सिलेबस जरूर सेकुलर था और सेकुलर था, इसलिए उस सेकुलर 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 को पढ़ने के बाद थोरा भूत असर होई जाता था ना इस्टूडेंट पे, परिक्षा पास करने के लिए अगर इतिहास का दो अध्याय पढ़ ली हैं, तो ये पता है कि घोड़ा नहीं था सिंदुगाती सब्यता म इतनी बात समझ में आती थी, ये पता है कि उस जमाने में हिंदु भी गायमांज खाते थे, ये पता है कि अकबर ने दिने इलाही चलाया, ये पता है कि जब इरान में सिया रिजीम आया, तो अकबर ने कहा कि मैं उसको पूछा कि तुम कौन से मुशलमान हो, बोला मैं इंदुस्तानी है यह पता है कि अकबर के दर्बार में जो नौरत नहीं वो सिर्फ मुसल्मान नहीं है उसमें तांसेन है बिडबद है यह जो सिलेबस है इस सिलेबस को बदलना एक प्राइमरी टास्क है तो जो तीसरा एटैक है वो है कॉम्नलाइजिशन अफ एजुकेशन औ और आदमी को उसकी क्वालिटी पर नहीं उसका फॉलोवर कितना है इस हिसाब से उसको जज़ करते हैं यह जो मानसिक्ता बनी है रेटिंग वाली मानसिक्ता एक्चुली एजुकेशन में नहीं होनी चाहिए है हो सकता है कि किसी स्कूल में गाय का दूर कैसे निगाला जाता ज़ा यह सिखाए जाता हो तो क्या वो सिख्छा का हिस्टा नहीं है 4 एक यह उसको मनौलिज नहीं पहला है कि वाली मानसिक्ता दरसल इसलिए है कि सिर्फ्टम्रांस मॉर्डर स्माटर पर कॉलेज को भेजना है जब पता चलेका कि यह ब्सट्यूरस्टी है तब करकार आथ तो बेस्ट इन्वस्टी है तो आपके यहां बेस्ट स्टूडेंट आएंगे तो बेस्ट स्टूडेंट के माबाप भी बेस्ट होंगे इसलिए उनसे बेस्ट फीग लेकर के जो है आप इस्कूल चलाएगे और इस्कूल में कॉलेज में सब को आना जरूरी नहीं है इसलिए ये रेटिंग वाली मानसिक्ता लाई गई है ताकि एजुकेशन को प्राइवेट हाथों में बेचा जा सके आखरी बात जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि मेरा ये असपस्ट मत है ट्रिबिनल के लोगों के सामने भी कह रहा हूँ और आप लोगों से भी कह रहा हूँ जेएनियो को बचाने की लड़ाई सिख्षा को बचाने की लड़ाई दिल्ली में नहीं लड़ी जाएगी जब तक बिहार के, 36 गड़ के, महारास्त्रा के गाउं में बैठे लोगों को ये पता नहीं चलेगा कि जेएनियो क्या करता है जब तोक उनको इस बात का हिसास नहीं होगा कि एक आमगान वारी में काम करने वाली महिला का बेटा जेनियो जेसे प्रेंकिंग पे बात कर लेते हैं अभी क्योंकि एन रेंकिंग वाली मांग सकता है देश की बेस्ट इन्वर्स्टी में पढ़ सकता है 120 रुपे में और उस पढ़ने की लड़ाई को यदि वो लड़ता है तो Constitution Club में भाशन नहीं दे सकता है यह बात जब उसको लग जाएगा यह जब समाजिक सरोकार उसके साथ अस्थापित हो जाएगा तब ही सिक्षा को बचाया जा सकता है और यह जो काम है मैं politically इसको pressure group के तौर पे देखता हूँ यह pressure इतना होना चाहिए left right center के उपर कि कम से कम अगला जो उनका चुनावी manifesto हो उसमें उसक्षा पे कितना खर्च करेंगे यह clear cut बात वो लिख सके है जब तक यह नहीं बनेगा सिक्षा के उपर जो attack है यह attack रुकेगा नहीं क्योंकि यह attack एक तरफा नहीं है दो तरफा attack है एक तरफ बाजार का प्राइवटाइजिशन का सेंट्रलाइजिशन का attack है जो पॉब्लिक प्रॉपर्टी है अब जी ही नहीं समझ रहे हैं बसंत कुझ का जगा एक हजार एकर जमीन तो स्वागत जमीन खरीदने में जो है मौल खड़ा कर देते इस देश के तमाम प्राइमरी स्कूल से लेकर के विश्विद्यालय तक हजारों एकर जमीन है और जो ये जमीन है उस जमीन पे बाजार पे कबजा जमाए बेठे जो गिद्ध है उनकी नजर है वो चाहते हैं कि एसा महल तयार करो कि ये संस्थान बंध हो जाए और इनकी जमीनों को उनके हाथों में बेच दिया जाए जरूरी भी नहीं है सबको पढ़ाना जरूरी नहीं है पहले ही हम लोगों के दिमाग में डाल दिया है कि पहल लिख करके क्या करोगे पढ़ना जरूरी है नहीं, पढ़ते इसलिए हैं कि नौकरी लेना है, तो नौकरी यदि दस्वी पास करने के बाद ही मिल जाएगी, तो फिर P.A.T. करने का ज़रूरत है नहीं, इस देश में हैं, हम चाइना से एपल खरीद लेंगे, भारत में अपना इतिहास लिखने की ज़रूरत नहीं है, जो अमेरिकन, जो पॉलिटिकल फिलॉसपर होंगे, अमेरिकन हिस्टोरियन होंगे, जो फ्रेंच स्कॉलर होंगे, वो क्या इंडिया के बारे में लिखते हैं, वही पढ़ लेंगे, अब सबसे मज़ेदार बात है कि नहीं है, जेफर लॉट जो है, वो इंडिया के बारे में लिखते हैं, क्यों, सबासर करोर लोगों को इस देश की राजनिती में क्या हो रहा है, यह समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन उनका कितना क्रेज है, मैं सरन सर्मा, इंटरनेशनली जो हिस्त्री का इस्टिट्यूट था, जो संस्थान था, उसके वह अध्यक्षवल है, हम भी कर सकते हैं, सवाल है कि सिच्छा को महत्तु दिया जाए, सिच्छा बाजार में खरीदने बेचने की बस्तु नहीं है, सिच्छा हमारा बुनियादी अ इकल करके वहां भी पहुँचे जहां बिजली नहीं पहुँची है, बहुत बहुत धन्यवाद।